नमस्कार दोस्तों, Shree Homoeo के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं डॉक्टर आनंद। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा अपने आस पड़ोस में, अपने परिचितों में कि उनके मुंह से बात करते करते लार टपक जा रही है। वो सो के उठते हैं तो मुंह से पूरा लार निकली रहती है, यानी कि सलाइवा का सिक्रेशन हुआ रहता है। इवन कुछ लोग सोते रहते हैं और उनके मुंह से लार गिरती रहती है। ये जो लार गिरने की जो समस्या है इसे sialorrhea कहा जाता है। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इसी sialorrhea के बारे में कि क्या होता है, इसकी मेजर कारण क्या है और किस तरीके से हम कुछ Homeopathic Medicine को यूज़ करके इस sialorrhea यानी कि ज़्यादा लार बहने की समस्या से जल्द से जल्द छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ अगर आप अपने लिए या अपनी फैमिली में किसी के लिए भी किसी भी तरह के ट्रीटमेंट या इलाज करना चाहते हैं, हमारी क्लिनिक से हमसे बात करके हमारे क्लिनिक के number nine three zero five zero two four two nine one पे कॉन्टैक्ट करके अपने लिए प्रॉपर ट्रीटमेंट और अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। चलिए ये बात कर लेते हैं sialorrhea के बारे में। sialorrhea यानी कि लार बहना। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोगों के मुंह से एक्सेसिव लार बहती है, जिसे, जिसे हम बोलते हैं हाइपर sialorrhea, यानी कि मुंह से आपके होंठ के बीच से ज़्यादा से ज़्यादा लार बह रही हो, लार टपक रही हो, तो ये sialorrhea की कंडीशन आता है। आपने देखा होगा कि ये बच्चों में भी होता है, एडल्ट में भी होता है, और कुछ लोग तो ऐसे हैं जो बात करते करते मुंह से थूक बाहर निकाल देते हैं और बहुत ही ऑकवर्ड फील होता है ऐसे, क्योंकि आप उनके सामने तो उनकी थूक आपके चेहरे पे, उनकी लार आपके चेहरे तक भी आ जाती है। बात करें कि इसके कितने टाइप्स होते हैं या किन किन टाइप्स का होता है, तो sialorrhea होता है मेनली दो टाइप का, एक होता है फिजियोलॉजिकल, दूसरा होता है पैथोलॉजिकल। फिजियोलॉजिकल कंडीशन की सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, यानी कि फिजियोलॉजिकल कंडीशन एक ऐसी कंडीशन जिसमें एक नॉर्मल कंडीशन है, नॉर्मली लार बह जाती है, और ये होता है बच्चों में, खास तौर से चार साल के कम उम्र के बच्चों में sialorrhea कॉमनली प्रेजेंट रहता है, क्योंकि बच्चे हैं, उनकी जो ओरल कैविटी है उसमें प्रॉपर मसल्स बिल्डअप नहीं हुई हैं, पूरा कंट्रोल बच्चों में नहीं आया है, तो ये एक फिजियोलॉजिकल कंडीशन है जहाँ पर जो जन्मजात बच्चे यानी कि जो पैदा हुए बच्चे हैं वहाँ से लेकर के कम से कम चार साल या पाँच साल तक आप देख सकते हैं बच्चों के मुंह से लार गिरती रहती है, और ये कॉमन है, इसमें कोई भी मेडिसिन देने की ज़रूरत नहीं है और ये समय के साथ, उम्र के साथ धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। सेकंड आता है पैथोलॉजिकल sialorrhea।
ये कंडीशन एक ऐसी कंडीशन है जहां कोई ना कोई कॉज है, किसी न किसी कारण की वजह से आपको sialorrhea की प्रॉब्लम हो रही है, यानी कि लार गिरना या लार टपकना की प्रॉब्लम हो रही है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कॉजेज़ की। क्या कारण होते हैं sialorrhea के, यानी कि क्यों हो जाता है, इसका मेजर कारण क्या होता है। नंबर वन होता है इन्फेक्शन। अगर आपके ओरल कैविटी में इन्फेक्शन है किसी बैक्टीरिया का, किसी वायरल का, तो आपको ये होना लाजमी है, आपको ये मेजर कारण बन जाता है इन्फेक्शन आपके sialorrhea का। सेकंड आता है प्रेगनेंसी। कोई भी फीमेल जब प्रेगनेंसी की फेज़ में जाती है तो एक कुछ दिनों के लिए एक sialorrhea का फेज़ आता है जिसमें फीमेल्स के मुंह से लार टपकती है, बट मेडिसिन के द्वारा हम उसको रिकवर कर सकते हैं। थर्ड कॉज की बात करें तो आता है इसोफेजियल रिफ्लेक्स। आपने देखा होगा कि कभी आप ज़्यादा खा लें तो ऐसा लगता है कि वापस से खाना ऊपर तक आ गया और मुंह पूरा भर जाता है पानी पानी, और फिर हम उसको गटक लेते हैं। तो ये भी एक कंडीशन आती है कि आपको sialorrhea की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये भी एक मेजर कारण होता है ईसोफेजियल रिफ्लेक्स, यानी कि अंदर से खाना आपके मुंह तक आ जाए, पानी मुंह तक आ जाए, उसमें भी आपकी लार गिर सकती है। फोर्थ कॉज की बात करें तो कोई इंसान अगर ड्रग अब्यूज़ किया हो या ड्रग एडिक्शन लिया हो तो उसमें भी देखा जाता है कि उनको sialorrhea की प्रॉब्लम हो जाती है। नेक्स्ट और फाइनल कॉज की बात करें, बात होती है नर्वस डिसऑर्डर्स की, यानी कि नसों की बीमारी है, कंट्रोलिंग पावर छूट गई है, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती है नर्वस डिसऑर्डर में, जैसे कि आपकी एपिलेप्सी की समस्या हो गई, जैसे कि आपकी पैरालिसिस की समस्या हो गई, और इसी तरह बहुत सारे फेशियल पाल्सी हो गई, बहुत सारी होती है जिसमें नर्वस डिसऑर्डर होते हैं, जिसमें हमारा जो कंट्रोल होता है हमारे मुंह से छूट जाता है, हम कंट्रोल नहीं कर पाते अपने मुंह को, अपने ओरल कैविटी को, और जिसकी वजह से सलाइवा यानी कि लार बाहर आ जाती है। तो चलिए हम बात कर लेते हैं कुछ ऐसी Homeopathic Medicine की जिसको कि यूज़ करके हम sialorrhea से बच सकते हैं, या अगर sialorrhea की कंडीशन में है तो इसको हम ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले कंडीशन आती है प्रेगनेंसी में। अगर कोई फीमेल प्रेगनेंसी में sialorrhea से सफ़र कर रही है, यानी कि प्रेगनेंसी फेज़ में उसके मुंह से लार टपक रही है, लार गिर रही है, सलाइवा का डिस्चार्ज हो रहा है, तो यहाँ पर हम क्रियाजोटम 200 पोटेंसी का यूज़ कर सकते हैं। क्रियाजोटम 200 छः छः गोली या दो दो बूंद दिन में दो से तीन बार लेते हैं तो काफ़ी बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट कंडीशन आती है आपकी सोते समय। काफ़ी सारे लोग सोते समय मुंह से लार टपकाते हैं, यानी कि वो सो रहे हैं और मुंह से लार गिर गई है, सलाइवा बाहर आ गया, और जब वो देखते हैं सुबह सुबह तो यहाँ पे सफ़ेद सफ़ेद लगा रहता है। तो ये कंडीशन होती है रात में सोते समय, और इस समय हम यूज़ करते हैं मर्क्यूरियस वाइवस 200।
मर्क्यूरस वाइवस, या इसको मर्क वाइवस भी हम बोलते हैं। ये एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो उन लोगों पर बहुत ही अच्छा वर्क करती है जो रात में सोते समय अपना कंट्रोल अपने ओरल कैविटी पे खो देते हैं और लार बाहर निकल आती है, तो वो इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। सिक्स पिल्स या टू टू ड्रॉप्स दिन में दो से तीन बार यूज़ करेंगे तो काफ़ी बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट कंडीशन आती है बात करते समय। बहुत सारे लोग बात करते रहते हैं और आपका सलाइवा नीचे गिर जाता है, लार टपक जाती है या फिर कभी कभी थूक के माध्यम से छींटे बाहर आ जाते हैं। उनके लिए एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, वो है लैकेसिस। लैकेसिस 200 पोटेंसी में बात करें लैकेसिस की तो लैकेसिस एक आपका एनिमल किंगडम के मेडिसिन है और इसको हम कंपेयर करते हैं स्नैक्स के द्वारा। तो जैसे कि स्नैक्स होता है अपनी जीभ लपलपाता है, उसी तरह जब कोई ह्यूमन अपनी बात करते करते समय अपनी जो टंग है उसको लपलपाता है और उस बीच में लार मुंह से बाहर निकल जाए या थूक बाहर आ जाए तो उस कंडीशन में हम लैकेसिस का यूज़ कर सकते हैं। लैकेसिस 200 सिक्स पिल्स या टू टू ड्रॉप्स दिन में दो से तीन बार लेते हैं तो काफ़ी बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट कंडीशन आती है मॉर्निंग में, यानी कि ऐसे लोग जिनको मॉर्निंग में एक्सेसिव सलाइवा बनता है, सुबह सुबह उठा, ब्रश किया और ब्रश करने के साथ ही सलाइवा ज़्यादा बनने लगा, सिक्रीशन होने लगा सलाइवा का आइट्स आपके लिप्स के आसपास से, ऐसे लोगों को ग्रेफाइटिस 200 पोटेंसी में मेडिसिन लेना चाहिए। ग्रेफाइटिस 200 उन लोगों पर बहुत ही अच्छा वर्क करती है जिनको सुबह सुबह ये प्रॉब्लम होती है, सुबह सुबह मुंह से सलाइवा गिरने लगता है या बहुत ज़्यादा सलाइवा बनने लगता है मुंह में, तो उनके लिए ग्रेफाइटिस 200 सिक्स पिल्स या टू ड्रॉप्स दिन में दो से तीन बार लेते हैं तो बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट और लास्ट मेडिसिन आती है उनके लिए जो बोलते समय और हंसते समय, यानी कि जब वो बात कर रहे हैं और जब हंस रहे हैं उस बीच में उनका सलाइवा बाहर आ जाता है या उनका सलाइवा इतना ज़्यादा बन जाता है कि मुंह से गिरने लगता है, लार टपकने लगती है, वहाँ पर हम यूज़ करते हैं iris V. Iris V thirty potency में हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया कि जब हम खा पी रहे हों या फिर हम जब बात कर रहे हों या जब हम हंस रहे हों, ऐसी कंडीशन में अगर लार टपक जाए मुँह से तो इस कंडीशन में हम आयरिस वी थर्टी पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। सिक्स पिल्स या टू ड्रॉप्स दो से तीन बार यूज़ करेंगे तो बेस्ट रिजल्ट मिलने वाले हैं। तो ये पांच होम्योपैथिक मेडिसिन बताई हमने sialorrhea के बारे में, और ये एक ऐसी कंडीशन है जो आपको कॉमनली देखने को मिलती है जब आप कहीं पार्टीज वगैरह में जाते हैं या जब बहुत सारे लोग गेट टुगेदर होता है तो उसमें दस पंद्रह बीस लोग के बीच में एक आध दो लोग ऐसे होते हैं जिनको ये कंडीशन मिल जाती है। और अगर ऐसे कोई है तो आप इनको ये वीडियो ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से वो कुछ मेडिसिन जान सकते हैं, अपनी जो समस्या है, अपनी जो प्रॉब्लम है उसको दूर कर सकते हैं। और जो चार लोगों के बीच में जब किसी के ऊपर लार या किसी थूक ज़्यादा निकल जाती है तो थोड़ा अनकंफर्टेबल फील होता है, वो उससे बच सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिए फैमिली ग्रुप्स पे, फ्रेंड्स के साथ, ताकि लोगों को जानकारी मिल सके। और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
साथ ही साथ साइड में एक इंपॉर्टेंट वीडियो दे रहा हूँ, जरूर देखिए, आपके हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। और मैं डॉक्टर आनंद मिलता हूँ आपसे इसी तरीके की अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।